रोहतक शहर में पांच हत्याओं की वारदात को अंजाम देकर दिल्ली में छुपा हुआ सुखविंदर नाम के आरोपी को समयपुर बादली थाना पुलिस ने किया गिरफ्तार। हरियाणा पुलिस के द्वारा मिले इनपुट के आधार पर पुलिस ने की गिरफ्तारी। डॉट हरियाणा के रोहतक शहर में ताबड़तोड़ पांच हत्याओं को अंजाम देने वाला आरोपी दिल्ली के समयपुर बादली में थाना पुलिस ने किया गिरफ्तार। रोहतक के मेहर सिंह अखाड़े में अंधाधुंध गोलियां चलाकर दिया था वारदात को अंजाम। आपसी रंजिश के चलते वारदात को अंजाम देने की आशंका रोहतक के हत्यारे को राजधानी दिल्ली के बादली थाना इलाके में पुलिस ने किया गिरफ्तार। हरियाणा रोहतक में शुक्रवार शाम हुई फायरिंग में पांच लोगों की हत्या के मामले में मुख्य आरोपी एक कुश्ती कोच के बारे में सुराग देने वाले को हरियाणा पुलिस ने एक लाख रुपए के इनाम की घोषणा की थी। इस हत्याकांड के आरोपी सुखविंदर को राजधानी दिल्ली के तेज तरार पुलिस ने आखिरकार गिरफ्तार कर लिया और रोहतक में वारदात को अंजाम देकर आरोपी सुखविंदर दिल्ली के समयपुर बादली थाना इलाके में छुपा हुआ था, जहां पुलिस ने जानकारी के आधार पर दबिश डाली और उसे दर्द दबोचा। रोहतक के जाट कॉलेज के पास एक अखाड़े में शुक्रवार शाम को गोलीबारी की घटना में पांच लोगों की मौत हो गई थी और दो अन्य घायल हो गए थे। मारे गए लोगों में कॉलेज कर्मचारी मनोज मलिक, उसकी पत्नी व रेलवे कर्मचारी साक्षी मलिक, एक कुश्ती कोच सतीश और एक महिला खिलाड़ी शामिल हैं। हरियाणा का रोहतक गोलीबारी कांड से दहल उठा। एक ही जगह पर पांच लोगों का शव खून से लथपथ हालत में पड़ा हुआ था। बताया जा रहा है कि आपसी रंजिश के चलते सर्वेंद्र नाम के व्यक्ति ने इस वारदात को अंजाम दिया था। फिलहाल पुलिस लगातार सफलता से पूछताछ कर रही है और दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तारी के बाद हरियाणा पुलिस को इस बात की जानकारी दे दी है और बताया जा रहा है कि आरोपी सुखविंदर को दिल्ली पुलिस हरियाणा पुलिस को हैंडओवर कर देगी, क्योंकि हत्याकांड का पूरा मामला हरियाणा के रोहतक से जुड़ा हुआ है।